हेलो दोस्तों हेलो दोस्तों, अभी आयोग ने, bpsc आयोग ने एक नया बदलाव करने का निर्णय लिया है, वो भी छात्रों की सुविधा के अनुसार। छात्रों की सुविधा के अनुसार यह निर्णय लेने का प्रयास आयोग करने जा रहा है कि अगर अभ्यर्थी सहमत हुए तो ही अड़सठवीं bpsc की जो पीटी का एग्जाम होगा उसमें नेगेटिव मार्किंग होगी, वरना नहीं होगी। ठीक है, इसका निर्णय कैसे लिया जाएगा? आयोग जो है ये भी फैसला लिया है कि जब इसका फॉर्म भरवाया जाएगा, 68वीं bpsc का जब फॉर्म भरवाया जाएगा, उसी दौरान अभ्यर्थियों से फीडबैक मांगा जाएगा, राय ली जाएगी कि नेगेटिव मार्किंग रखा जाए या ना रखा जाए। तो उसमें हो सकता है कि फॉर्म में ये मेंशन करने को आ जाए कि आप नेगेटिव मार्किंग चाहते हैं या ना नहीं चाहते हैं, क्योंकि आयोग ने पहले निर्णय लिया था कि पीटी एग्जाम में 150 क्वेश्चन में 50 कठिन प्रश्न दो दो अंक के होंगे और गलत उत्तर पर अंक काटे जाएंगे। अब आयोग ने तय किया है कि अड़सठवीं bpsc के लिए अब आवेदन निकाला जाएगा, तभी अभ्यर्थियों से नेगेटिव मार्किंग के बारे में फीडबैक मांगा जाएगा और उसी आधार पर निर्णय लिया जाएगा कि परीक्षा नियमावली का विधिवत डॉक्यूमेंट भी बनेगा। तो शुक्रवार को आयोग की बैठक में यह निर्णय लिया गया। इसका मतलब यह हुआ कि आयोग 68वीं परीक्षा में नेगेटिव मार्किंग करेगा या नहीं करेगा, ये बच्चों पर निर्भर है, ये अभ्यर्थियों पर निर्भर है, छात्रों पर निर्भर है। अगर वो फॉर्म भरने के दौरान अगर वो सहमत हुए तभी नेगेटिव मार्किंग होगा, वरना, वरना नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा। इसके अलावा आयोग ने यह भी फैसला लिया है कि सिक्सटी सेवनवीं bpsc का जो प्रारंभिक परीक्षा हुई थी उसका रिजल्ट 15 नवंबर तक निकाल दिया जाए, जिस क्योंकि उनका मेंस जो है दिसंबर में है। इसके अलावा इसी महीने में जो ये भी कहा है bpsc कि इसी महीने में प्रारंभिक परीक्षा की वैकेंसी भी आ जाएगी, फॉर्म भी आ जाएगा, जिसमें जो है 5 से 6 लाख आवेदन आते हैं। तो आयोग ने निर्णय लिया है कि अगर छात्र सहमत हुए तभी जो है जो है पी, ए, निगेटिव मार्किंग लागू किया जाएगा, वरना लागू नहीं किया जाएगा। तो अगर ऐसी कोई न्यूज अब आती है इसके अलावा आयोग से, तो हमारे चैनल के माध्यम से आपको ये सूचित किया जाएगा। Okay, thank you.